नमस्कार दोस्तों, अगर आपको बागवानी का शौक़ है और कुछ प्लांट आपने लगा के रखे हैं, फिर वो टेरेस पे हो, बालकनी में हो या गार्डन में हो, आप उसे अच्छी तरह से केयर करने के बाद भी उसमें दोस्तों मिलीबग, फंगस, एफिड या सफ़ेद मक्खी जैसे जो भी बीमारी है उसका अटैक होता ही रहता है। हम दोस्तों कितनी भी केयर करें पर कुछ ऐसी बीमारी है वो आती ही रहती है। आपके पास अगर ज़्यादा मात्रा में प्लांट है, आप फार्मिंग करते हैं या फिर दोस्तों ज़्यादा मात्रा में बागवानी करते हैं, तो फिर जो कीटनाशक की जो बोतल मिलती है उसका भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि हमें ज़्यादा मात्रा में अगर यूज करना रहेगा तो मार्केट से या फिर ऑनलाइन जो भी कीटनाशक की दवा मिलती है उसका आप यूज कर सकते हैं। पर आपने बहुत ही कम मात्रा में यानी पैंतीस या चालीस गमले आपने लगा के रखे हैं, उसके लिए आप बोतल नहीं खरीद पाते हैं, क्योंकि वो ख़रीदने के बाद उसका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है और ऐसे ही वो घर पे पड़ा रहता है। यह भी आप देख रहे हैं, ये दोस्तों रोज़ का प्लांट है और इस पर वायरस का अटैक हो चुका है। इसी तरह से जो भी आपके दूसरे प्लांट है, ये आप देख सकते हैं, ये दोस्तों गुलदाउदी का प्लांट है और इस पर आप देख सकते हैं ये छोटे छोटे काले वाले जो कीड़े हैं उसका हमला हो चुका है। और मेन बात तो ये जो कीड़े हैं अगर इसका टाइम पे हम लोग कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो ये कीड़े जो भी हमारे प्लांट अदर प्लांट है उस पर दोस्तों ये अटैक करने लगते हैं, यानी एक प्लांट से ये दूसरे प्लांट पे जाता है और सभी प्लांट हमारे दोस्तों पूरी तरह से ये कीड़ों से और ये बीमारी से प्रभावित हो जाते हैं। ये आप देख सकते हैं रोज़ का जो प्लांट है उसकी कली भी पूरी तरह से ये ख़राब हो चुकी है। इसीलिए इस बीमारी को हमें दोस्तों तुरंत ही कंट्रोल करना पड़ता है। अगर हम तुरंत ही कंट्रोल नहीं कर पाए तो धीरे धीरे करके जो भी हमारे प्लांट है वो सभी प्रभावित हो जाते हैं और इसके कारण रात दिन मेहनत करके जो भी हम लोगों ने बागवानी या गार्डन हमारा हरा भरा किया है वो पूरी तरह से ख़त्म होने के कगार पे आ जाता है। जैसे दोस्तों हमारे जो भी गार्डन में प्लांट लगे हैं उसे टाइम टाइम पे हम पानी देते रहते हैं और इसी तरह से जैसे हमारे प्लांट है, फिर वो इंडोर हो या आउटडोर हो, फिर दोस्तों वो फूल वाले हो, फल वाले हो या सब्जी वाले प्लांट है, उसी तरह से हम लोग फर्टिलाइजर भी देते रहते हैं। जैसे हम लोग उसकी केयर करते हैं तो उसकी केयर में हमें दोस्तों उसकी जो बीमारी है उसे बचाना भी हमारा काम है। इसके लिए जैसे पानी, खाद जैसे आवश्यक होता है, वैसे ही कीटनाशक भी हमें टाइम टाइम पे उसका स्प्रे करना बहुत ही आवश्यक होता है, नहीं तो हमारी जो बागवानी है वो दोस्तों अधूरी मानी जाती है। तो आज मैं आपको एक ऐसा कीटनाशक बना के दिखाने वाला हूँ कि जिसका अगर आप यूज करते हैं तो आपके प्लांट पर जो भी बीमारी हो, फिर वो मिलीबग हो, फंगस, काले वाले कीड़े हो या कैटरपिलर जैसी जो भी बीमारी हो, वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। और वो भी सिर्फ दो रुपये में। दो रुपये में कम से कम बीस से पच्चीस गमले हम आराम से स्प्रे कर सकते हैं। फिर वो फलों वाले हो, फूलों वाले या सब्जी वाले प्लांट, सभी प्लांट पे ये बहुत ही असरदार होता है। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं और अभी कैसे उसे बनाना है और कौन सी चीज़ हमें मिलाना है उसकी पूरी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं।
आज जो हम घरेलू और पावरफुल ऐसे कीटनाशक बनाने वाले हैं, उसके लिए जो पहली चीज़ लेंगे वो है अगरबत्ती। आप देख सकते हैं ये मच्छर अगरबत्ती है और सभी घर में ये बहुत ही आसानी से मिल जाती है और दस रुपये में इसमें दोस्तों दस स्टिक आपको मिल जाती है और सिर्फ एक लीटर में हमें दो ही स्टिक यूज करना है, यानी दो रुपये में यह हमारा पूरी तरह से एक लीटर का कीटनाशक बन जाता है। और उसी एक लीटर कीटनाशक का हम स्प्रे बोतल में भरकर कम से कम बीस या पच्चीस गमले आराम से स्प्रे कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो हमें एक लीटर पानी ले लेना है और एक लीटर पानी में हम दो स्टिक उसमें मोड़ कर हम लोग डाल देंगे। अगर आप चाहते हैं तो जो कोल्ड ड्रिंक की बोतल रहती है उसमें भी डायरेक्ट आप डाल सकते हैं, क्योंकि वो लंबी रहती है और दोनों स्टिक आराम से जा सकता है। पर आप दोस्तों लीटर में अगर पानी लेते हैं जैसे मैंने लिया है, तो इसे हमें कट करके अंदर डाल देना होगा। देखिए इस तरह से तोड़ देना है और अच्छी तरह से इसके टुकड़े करके हमें पानी में डाल देना है। और इस पानी को कम से कम एक घंटे के लिए हम लोग ऐसे ही छोड़ देंगे, ताकि जो स्टिक में जो भी मटेरियल लगा हुआ है वो पूरी तरह से पानी में घुल जाए और इसका जो भी मटेरियल है वो दोस्तों पूरी तरह से पानी में मिक्स हो जाए। इसके लिए इसे कम से कम एक घंटे के लिए हम लोग ऐसे ही छोड़ देंगे। और एक घंटे के बाद ये पूरी तरह से जो पानी है उसका कलर भी चेंज हो जाएगा और जो स्टिक है वो पूरी तरह से इस मटेरियल से अलग हो जाएगा। तो हमें एक घंटे तक इसे ऐसे ही छोड़ देना है। देखिए दोस्तों, हमारा एक घंटा पूरी तरह से अभी कंप्लीट हो चुका है और जो घोल हम लोगों ने बनाया था उसे अच्छी तरह से लकड़ी का सहारा लेकर या किसी भी साधन से आप इसे वापस एक बार इसे मिक्स कर लेना है, ताकि जो भी बचा कुचा पार्टिकल है वो अच्छी तरह से पानी में मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं जो दोस्तों पानी का कलर है वो पूरी तरह से लाल हो चुका है, यानी जो अगरबत्ती हम लोगों ने डाली थी इसमें वो पूरी तरह से पिघल कर वो लकड़ी के से अलग हो चुकी है और पूरी तरह से वो पानी में मिक्स हो चुकी है। अभी हम लोग एक काम करेंगे, जो भी हम लोगों ने जो घोल बनाया है उसे अच्छी तरह से किसी भी कपड़ा या छाननी के सहारे से अच्छी तरह से छान लेना है, क्योंकि हमें स्प्रे करना है। अगर हम ऐसे ही यूज़ करते हैं तो जो अगरबत्ती का जो पार्टिकल है, जो बचा कुचा है, वो हमारे स्प्रे में अटक सकता है। इसके लिए अच्छी तरह से इसे छान लेना है। और दोस्तों इसे ज़्यादा मात्रा में हमें नहीं बनाना है, क्योंकि अगर हम इसे कहीं पे भी रख देते हैं तो अगर हमारे घर में बच्चे हैं तो इसके लिए दोस्तों प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि कितना भी करे वो दोस्तों आखिर एक जहर ही है। इसके लिए इसे जितना आपको यूज करना है उतना ही मात्रा में हमें बनाना है। अगर बाई चांस आप ज़्यादा ही बना देते हैं तो इसे ऐसी जगह रखना है जहाँ पे बच्चों का हाथ नहीं पहुँच सके। देखिए इस तरह से हमें जो भी आपके पास स्प्रे बोतल है इसमें भर लेना है और सभी प्लांट में, फिर वो फूलों वाले हो, फलों वाले या सब्जी के प्लांट हो, सभी पे आप इस पर स्प्रे कर सकते हैं। और इसका मैंने दोस्तों खुद यूज किया है और ख़ुद इसका रिजल्ट भी देखा है, इसके लिए मैं आज आपको ये दिखा रहा हूँ। और ये बहुत ही आसानी से वो दो रुपये में दोस्तों बीस से पच्चीस गमला हो जाता है। ऐसी तो कोई भी दवा आपको इतने सस्ते में कहीं नहीं मिलेगी। और इस कीटनाशक का मेन बात तो यही है कि हमें इसे स्टोर करके रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि जब चाहिए तब आप इसे बना सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ आपके गार्डन में जो भी प्लांट है, फिर दोस्तों वो गुलदाउदी हो या गुड़हल हो या फिर रोज़ का प्लांट हो, सभी फूलों वाले प्लांट पे आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर आपके गार्डन में कुछ फल वाले या फिर दोस्तों सब्जी वाले प्लांट हैं, उस पर भी आप स्प्रे कर सकते हैं। और हर पंद्रह दिन में आप एक बार इसका यूज करके देखिए, इसका जो रिजल्ट है वो बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छा है। आपके गार्डन में जो भी प्लांट लगे हैं उस पर कोई भी बीमारी रहने दो, वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। उसी के साथ साथ अगर महीने में एक बार इसका यूज करते हैं तो जो बीमारी का अटैक होने वाला रहता है वो भी अटैक नहीं हो पाएगा। और आपके जो प्लांट है वो दोस्तों पूरी तरह से हरे भरे होने के साथ साथ फलों और फूलों से भरे रहेंगे। मैंने तो इस कीटनाशक को बनाकर इसका यूज भी किया है और इसका रिजल्ट मुझे बहुत ही अच्छा मिला है। तो मेरा तो मानना यही है कि एक बार इसे अवश्य ट्राई करिए। दोस्तों जाएगा जाएगा आपका सिर्फ दो रुपया ही जाएगा, पर अगर आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा तो आप जीवन भर इसका इस्तेमाल करते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, अभी इसी के साथ आपसे विदा लेने का समय आ चुका है। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक्स और कमेंट्स करना ना भूलना। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।